Qualifier में हो गया बड़ा उलटफेर, एक और चैंपियन हो गई वर्ल्ड कप से बाहर। पहले ही फैंस को बड़ा झटका लग चुका था जब चार बार की champion West Indies world cup से बाहर हुई थी, तो वही अब एक और झटका लग चुका है कि जिम्बाब्वे भी वर्ल्ड कप से बाहर हो चुकी है। टॉप में दो टीमें चल रही थी, श्रीलंका और जिम्बाब्वे। लगा था कि दोनों ही टीमें क्लियर एंड कट पहुंच जाएगी वर्ल्ड कप में, जहां एक टीम ने तो अपनी जगह वर्ल्ड कप में बना ली तो दूसरी का सपना वर्ल्ड कप का चूर चूर हो गया। श्रीलंका ने अपनी जगह पहले ही बना ली थी तो जिम्बाब्वे हो चुकी है इस वर्ल्ड कप से बाहर। मुकाबला चल रहा था क्वालिफायर में जिम्बाब्वे और स्कॉटलैंड के बीच, जिसमें स्कॉटलैंड ने जिम्बाब्वे को 31 रनों से हरा दिया है। अगर बात करें इन दोनों के मैच की तो स्कोर कार्ड देखते हैं। स्कॉटलैंड ने 8 विकेट के नुकसान में 234 रन बनाए थे। इनकी टीम से हाईएस्ट स्कोर माइकल लीस ने बनाया था 34 बॉलों में 48 रन। इनका साथ दिया था मैथ्यू क्रॉस ने, जिन्होंने 75 बॉलों में 38 रन बनाए थे। वहीं जिम्बाब्वे से गेंदबाजी में शॉन विलियम्स ने 10 ओवरों में 41 रन देकर 3 विकेटें चटकाई थी, तो वही तेंदाई चतारा ने 7 ओवरों में 46 रन देकर 2 विकेटें चटकाई थी। जिम्बाब्वे जब बल्लेबाजी करने आया तब इनका ओपनर मिडिल ऑर्डर सब तहस नहस हो गया। 0 2 12 12 इस तरह की पारी चल रही थी, तो इनकी पारी को संभाला Ryan Burl ने 84 पे 83 रन बनाए और इनका साथ दिया वेस्ली मदेवेर ने 39 पे 40 बनाए, लेकिन ये दोनों भी आउट हो गए और नीचे का लोअर ऑर्डर टेल एंडर भी जल्दी आउट हो गया और जिम्बाब्वे 203 रनों पर सिर्फ पूरी की पूरी ऑल आउट हो गई और ये मुकाबला स्कॉटलैंड ने 31 रनों से जीत लिया। इसी के बाद पॉइंट्स टेबल में फिर से उलटफेर हो गई। पहले नंबर पर श्रीलंका चल रही थी, चार मुकाबलों के साथ चारों जीती 8 पॉइंट के साथ। दूसरे पे अब स्कॉटलैंड आ चुकी है जिम्बाब्वे को रिप्लेस करके, चार मुकाबले खेले हैं, तीन जीती है, एक हारी है छह पॉइंट के साथ। तीसरे पर है जिम्बाब्वे, जिसने अपने पांच मुकाबले खेल लिए हैं, तीन जीती है, दो हारी है छह पॉइंट के साथ। चौथे पर है नीदरलैंड, जिसने अपने चार मुकाबले खेले हैं, दो जीती है, दो हारी है चार पॉइंट के साथ। तो पांचवें पर है वेस्ट इंडीज, जिसने अपने तीन मुकाबले खेले हैं, तीनों ही हारी है जीरो पॉइंट के साथ। छठे पर है ओमान, जिसने अपने चार मुकाबले खेले हैं, चारों ही हारी है जीरो पॉइंट के साथ। पहले नंबर पर जो श्रीलंका थी वो क्वालिफाई कर चुकी है, दूसरे पर स्कॉटलैंड अब इस रेस में बनी हुई है, तीसरे पर जिम्बाब्वे इस रेस से बाहर हो चुकी है, चौथे पर जो है नीदरलैंड वो इस रेस में बनी हुई है, पांचवें पर है वेस्ट इंडीज और छठे पे ओमान। ये दोनों टीमें भी इस रेस से बाहर हो चुकी है। कहाँ सिलसिला शुरू हुआ था दस टीमों के बीच, तो आके अब रुका है दो टीमों के बीच। अब सिर्फ जो लड़ाई है असली वो स्कॉटलैंड और नीदरलैंड के बीच में है। दोनों के पास अपना आखिरी मुकाबला बचा है जो इन दोनों का आपस में एक दूसरे के साथ ही है। अब देखने वाली बात होगी कि कौन उस मुकाबले में जीतता है। अगर स्कॉटलैंड जीत जाएगी तो वो तो सीधा सीधा वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई कर गई, लेकिन अगर नीदरलैंड जीतती है और बड़े मार्जिन से जीतती है तो नीदरलैंड स्कॉटलैंड को रिप्लेस कर ऊपर आ सकती है। नीदरलैंड का अभी नेट रन रेट काफ़ी ज़्यादा कम है, इसलिए उसके मुश्किल चांसेस है, लेकिन अगर वो मुकाबला नीदरलैंड जीत गई तो उसके चांसेस कम होंगे। लेकिन अगर वो मुकाबला जीतने के साथ बड़े मार्जिन से जीतती है, स्कॉटलैंड को बड़े मार्जिन से हराती है, तो नीदरलैंड के कुछ चांसेस बन सकते हैं। लेकिन अभी फिलहाल स्कॉटलैंड साफ साफ दिख रही है। लेकिन फिर भी अभी प्रेडिक्शन करना काफ़ी बेवकूफ़ी का काम होगा, क्योंकि जिस तरह हमने प्रेडिक्शन करती है श्रीलंका और जिम्बाब्वे की, वहाँ पे जिम्बाब्वे बाहर हो चुकी है, वेस्ट इंडीज़ जैसी टीम नहीं आई है। तो अब स्कॉटलैंड और नीदरलैंड में से कोई एक टीम का बताना साफ साफ बहुत ज़्यादा मुश्किल लग रहा है। लेकिन आप लोगों को क्या लगता है, स्कॉटलैंड या नीदरलैंड, किसको आप लोग लगता है कि देखना चाहते हैं इस वर्ल्ड कप में? मुझे फटफट से कमेंट में जरूर बताइए। आप इसके Toofan Sports, इस वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा।